अशोक तवर जी पुर्व कॉंग्रेस नेता हमारे साथ जुड़ गया है फोन लाइन पे उनसे जरबाद करते हैं अशोक तवर जी आखिर कॉंग्रेस पार्टी का ये हाल क्यूं है कि वो अपने सीनियर लीडर्स की रिस्पेक्ट नहीं करता उनकी सुनता नहीं उनके सुझावों को नहीं मानता एक और ऐसे ही वरिष नेता गुलाम नवी आजाद ने पार्टी की प्राप्मिक सदसेता से इस्तीफा दे दिया है आप भी इस पार्टी में पहले रहे हैं क्या वज़े आप मानते हैं कि आपकी नजर में भी राहूल गांदी ही जिम्मेदार है पार्टी की इस हालत के लिए और इस वक्त जैवीर शेर्गिल जिन्हों ने इनके छोटे बच्चे रहते हुए भी ये हर महीने 50,000 कमाती है घर से ही कैंडल मेकिंग बिजनस करती है आपको भी सीखना है और करना है फिर क्यों देरी फ्रीडम आपको अभी डाउन्लोड करें how Indian National Congress has transformed from a formidable political party into a cozy club of PA security guards and Darbaris who are nothing but mere chair leaders who only work for themselves, neither for the party and neither for the people of India. It is tragic that on one hand in front of the nation a PR exercise in the name of Bharat Jodo is being launched but in reality this cabal is working within the Congress party on Congress Todo Abhyan pushing out, elbowing out all the well-meaning leaders who have nothing but goodwill for the Indian National Congress. I think this letter speaks loudly the sentiments of many thousands and lakhs of well-meaning Congress workers, well-meaning Congress leaders who are troubled by this Darwari culture. But sir, how do you see what should be the role of the Congress leadership now because you are saying the youngsters like you and even the stalwarts like Gunam Nabi Azad are now leaving the party. What should be the reaction and what should be the action from the Congress top leadership? The top leadership of the Indian National Congress now will have a clear choice or rather will have to make a clear choice whether to ensure that Indian National Congress remains a political party or whether it is now only an adda of these psychophones in Darbaris. The truth of the matter is people of India have the trust deficit between people of India and Indian National Congress is growing day by day. The fact is that it pains many young people like me, many senior people, many middle-aged people that now Congress is being given on for management and franchise and Congress ka theka in Darbaris. How do you see what will be the setback for the not even for the Congress and for the Gandhi's and for the opposition? Firstly, it is a big setback. जो ये चित्थी आई है, एक बहुत बढ़ा जटका है, जो जनता आज ये प्रशन पूच रही है देश की. जो भारती राश्ट्य कॉंग्रिस अपने ही लोगों को एक अठा नहीं कर सकती, अपने ही लोगों का विश्वास नहीं जीत सकती, वो देश की जनता का विश्वास कैसे जीतेगी, जो गुलाम नभी जी की चिट्थी है, वो एक जीता जाकता सबूत है, इस बात का प्रमान है कि कैसे भारतिय राश्टिय कॉंग्रिस को एक मजबूत राजनितिक दल से आज एक अड़ा बना दिया है दरबारियों का, सिक्यूरिटी गार्ड का और OSD's का मुझे इस बात का दुख है कि आज कॉंग्रिस पार्टी को अगवा कर लिया गया है जो तन्खाग वाले तन्खईये हैं, जो तन्खाग की इंपलॉईज हैं, आज वो उन कारेकरता पे, उन नेताओं पे भारी हो गए हैं, जिन्नों अपना खून पुसीना भारतिय राश्टिय कॉंग्रिस को दिया सर भजे क्या लगती है आपको, उसके लिए जिम्मेदार आप किसे मानते हैं, जो इस तरीके से जो आप आरोप लगा रहे हैं, इस तरीके से वो हावी होने दे रहे हैं, तो क्या आख बंग मूंत के बैठा हैं कॉंगरिस का लिडर्शिप चागए हैं इस तरी तरफ में गा पाटी चुनाओ हारेगी, कितने और नेता छोड़के जाएंगे, कितने औरों की जमानतें जब्त होंगी, देखे जैवीर शेरगिल को आप सुन रहे थे, पुर्व कॉंगरिस नेता, कॉंगरिस पाटी में ये भी थे और नाराजगी अपनी कई बार जाहिर कर शुके थे, लेकिन इनके असंतोष को पाटी कम नहीं कर पाई वजह ये भी पाटी से किनारा कर गए, इनके छोटे बच्चे रहते हुए भी, ये हर महीने 50,000 कमाती हैं, घर से ही कैंडल मेकिंग बिजनस करती हैं, आपको भी सीखना है और करना है, फिर क्यों देरी, फ्रीडम आप को अ